Hi friend, Sujeet raj jhk channel में आप सबका स्वागत है। आज मैं बताऊंगा आपको किसी भी नंबर पे otp आने के लिए मिनिमम कितना का recharge आपको कराना पड़ेगा, जिससे कि आपका नंबर चालू रहे, आपका otp आता रहे। क्योंकि अभी सभी प्लान चेंज हो चुके हैं। जैसा कि मेरे मोबाइल में दो सिम है, तो एक सिम मेरा जियो का है, तो जियो में नॉर्मल जो, जो recharge होता होता है, और दूसरा सिम airtel का है। तो airtel जो, जो बैंक से जुड़ा होता है, तो उसके लिए मुझे O T P, O T P की ज़रूरत पड़ती है। जैसे फ़ोन पे लॉगिन करना होता है तो सभी लिंक अगर airtel से है तो मुझे airtel में कितने का recharge करना पड़ेगा जिससे कि मेरा otp आता रहे और ये सिम बंद भी ना हो। तो इसीलिए आज मैं इसका मिनिमम recharge बताऊंगा। मिनिमम recharge आपको कितना कराना पड़ेगा जिससे कि आपका सिम चालू रही है, आप बोल सकते हो कि जिंदा रहे। तो आइए इसका पूरा प्रोसेस बताते हैं और इसको लाइव दिखाते हैं कितना का भी recharge करना पड़ेगा। जैसा कि आप लोगों को पता है कि 99 का recharge अब बंद हो चुका है airtel में, दो दिन पहले ही एयर 99 का recharge को बंद कर दिया गया है। इसके बाद आपको कितना का recharge करना पड़ेगा जिससे कि आपको ये सिम चालू रहेगा और आपका सभी काम करता रहेगा। तो आइए मैं airtel का अपना एप्लीकेशन ओपन करता हूँ और इसमें दिखाता हूँ कि क्या क्या ऑप्शन इसमें दिया गया है और कितना का मिनिमम recharge आपको कराना पड़ेगा। जैसे कि मैं अपने airtel एप्लीकेशन को ओपन करके दिखाता हूँ। जैसे कि मैंने अपने airtel एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है, जो एयरटेल थैंक्स ऐप्स है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा कोई recharge नहीं है और ये प्लान भी एक्सपायरी कर गया है। तो मुझे देखना पड़ेगा recharge कितना का मिनिमम अभी यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है otp के लिए। तो मैं रिचार्ज नाउ पे यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। रिचार्ज नाउ पे क्लिक करूँगा, कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, आप देख सकते हैं। रिकमेंडेशन पैक मुझे बता रहा है कि क्या क्या आपको पैक इसमें आपको मिलेगा, जिसका नो हिडन कोई फीस नहीं है। तो हम नीचे आते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं दो सौ उनचालीस का जो डेढ़ जी बी देता है और अट्ठाईस डे का है। तो ये तो नॉर्मल पैक हो गया जो मुझे ओनली otp के लिए चाहिए। तो otp के लिए कितना रहेगा तो देख सकते हैं एक सौ एक पचपन का है, जो एक जी बी रोज देता है, एक जी बी देता है डाटा और अनलिमिटेड कॉल है और अट्ठाईस दिन का वैलिडिटी है। तो सबसे मिनिमम recharge अब 99 का ना हो गया, 155 हो गया है। आपको मिनिमम 155 करना पड़ेगा तो ही आपका सिम चालू रहेगा, वरना सिम आपका बंद हो जाएगा। और इसमें आपका डिटेल में, व्यू डिटेल में जाएंगे तो इसमें चेक कर सकते हो क्या क्या आपको यहाँ पर मिलेगा। तो 155 में देख सकते हो अनलिमिटेड कॉल मिलेगा, एक जी बी डाटा मिलेगा, अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी मिलेगा और तीन सौ एस एम एस मिलेगा। मतलब इसमें आपको otp आएगा भी और तीन सौ मैसेज जाएगा भी, तो आपको इसमें दोनों फायदा होगा। तो अगर आपको मिनिमम अब कोई भी recharge करना है तो airtel में तो हम लोग एक सौ पचपन करना पड़ेगा, इससे कम का कोई recharge अब नहीं बचा है इसमें। तो आपको अगर सिम चालू रखना है, otp के लिए चालू करना है तो ओनली एक सौ पचपन का recharge आपको करना पड़ेगा, इससे कम का कोई अब recharge इसमें नहीं रहा है। अब 99 का recharge पूरी तरह से बंद हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ अच्छी वीडियो पसंद आई होगी। पसंद है प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सभी फ्रेंड को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।